Good morning, modern champ. Today I will teach you English. Students, मैंने अभी आपको आपकी बुक से ए एन एन का यूज़ बताया था ए एन एन में डिफरेंस बताया था। ए जो है वॉवेल कॉन्सोनेंट के पहले यूज़ किया जाता है सॉरी ए कॉन्सोनेंट साउंड के पहले यूज़ किया जाता है और एन वॉवेल साउंड के पहले यूज़ किया जाता है। और उससे रिलेटेड मैंने कई आपको वर्क भी दिए थे और आपने कंप्लीट किया है। अब आज जो है हम पढ़ने जा रहे हैं मैचिंग। क्या पढ़ने जा रहे हैं? मैचिंग, यस। और ये आपका होमवर्क है, इसको अपनी कॉपी में आपको राइट करना है। पहले मैं ये वीडियो में आपको समझाऊंगी मैचिंग कैसे करना है। नाउ स्टूडेंट्स लेट्स स्टार्ट. ये क्या है? ए। क्या है? ए। ए को हम किससे मैच करेंगे पता है? ए को हमने स्टार से मैच कर दिया क्योंकि ये कॉन्सोनेंट साउंड से पहले है, कॉन्सोनेंट साउंड है और इसके पहले हमने ए को मिला दिया। और यहाँ पे हमारा सेकंड क्या है? An, an igloo. Okay students, क्योंकि ये वॉवेल है, वॉवेल कितने होते हैं मैंने आपको बताया था, A E I O U, five vowels को छोड़ के सारे कॉन्सोनेंट होते हैं। फिर से एन है तो एन आर, क्योंकि ए क्या है हमारा वॉवेल है, वॉवेल से पहले एन का मैंने यूज़ किया है तो एन को हमने मैच कर दिया। अ ट्री, अ ट्री, मैंने अ ट्री को मिला दिया। और नेक्स्ट है हमारा एन अम्ब्रेला, एन अम्ब्रेला क्योंकि यू है और यू हमारा वॉवेल है, वॉवेल से पहले हम एन का यूज़ करते हैं। अब लास्ट है हमारा ए और ये बच रहा है हमारा कैट। सी हमारा कॉन्सोनेंट साउंड है, कॉन्सोनेंट साउंड को हम ए में यूज़ करते हैं। Okay students, that is your homework. Students, ये आपका होमवर्क है और आप इसे अच्छे से अपनी कॉपी में राइट करेंगे और अपना वर्क जल्दी सेंड करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। Thank you very much all, thank you.